बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं आपके साथ जो है शिमला मिर्च कीमे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मैंने कोई ज़्यादा प्रिपरेशन नहीं करी थी, मैं डायरेक्ट आपको बता रही हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने आधा कप ऑयल लिया था, उसको मैंने गरम कर लिया था। उसमें मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइस करके डाल दिया था और थोड़ी सी ट्रांसल्यूसेंट सी हो गई थी तो मैंने साथ में एक टीस्पून ज़ीरा भी ऐड कर दिया था और इसको मैं फ्राई कर रही हूँ। थोड़ा डार्क फ्राई करना है, थोड़ा गोल्डन डार्क सा आ जाए। अब यहाँ पर अच्छा सा हो गया था, मेरा गोल्डन डार्क कलर आ गया था तो अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ ginger garlic paste two tablespoon के करीब और अब हम इसको थोड़ा सा भूनेंगे। डार्क प्याज इसलिए की है क्योंकि हम इसमें जो यूज़ कर रहे हैं वो है चिकन का कीमा और चिकन का कीमा जो है वो वाइट वाइट होता है तो वो अच्छा नहीं लगता। अब इसके बाद मैं मसाले ऐड करूँगी जिसमें मैंने सॉल्ट लिया है वन टीस्पून और एज़ पर टेस्ट आप डाल लीजिए। रेड क्रश पेपर यानी कुटी लाल मिर्च एक टीस्पून, चिली पाउडर एक टीस्पून और धनिया पाउडर ढाई टेबल स्पून के करीब और हल्दी पाउडर है हाफ़ टी स्पून। ये सारे मसाले मैं लहसुन अदरक भूनने के बाद इसके अंदर ऐड कर दूँगी और इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे यहाँ तक कि ऑयल सेपरेट हो जाए। उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ आधा किलो चिकन का कीमा जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से चॉप हुआ हुआ है, बिल्कुल बारीक है। इसको हमने इतना भूनना है कि इसका कलर चेंज हो जाए और ऑयल सेपरेट हो जाए। यहाँ पर जो है मेरा चिकन का कीमा जो कि मैंने भून लिया था अच्छी तरीके से, इस ये इसका ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। और इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे टमाटोज़ यानी टमाटर। चार अदद लिए हैं मैंने मीडियम साइज़ के, उनको मैंने चॉप कर लिया था। और इसको डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसको ढक देंगे ताकि जितना भी इसके अंदर वाटर होगा वो रिलीज़ होगा टमाटर का अपना, और जिसकी वजह से वो सॉफ्टन हो जाएंगे। आपको ये पाँच से दस मिनट के अंदर ये अच्छे से बिल्कुल सॉफ्ट हो गए थे और जो ऑयल है वो भी अलग-अलग हो गया था, बिल्कुल सेपरेट हो गया था और अच्छा सा भुन गया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ऑयल अलग हो चुका है। अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ शिमला मिर्चें जो कि मैंने चॉप्ड कर ली हैं अच्छे से, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करी है, मीडियम साइज़ की चॉप हुई हुई हैं, आधा किलो के करीब। आधा किलो कीमा है तो उसमें आधा किलो ही डाली है मैंने शिमला मिर्च, आप कम ज़्यादा अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कर सकते हैं।
इसको मैंने अच्छे से मिक्स करना है और पानी मैं इसमें ऐड इतना नहीं कर रही हूँ। पहले यहाँ पर हल्का सा हम तकरीबन क्वार्टर कप के करीब ऐड कर सकते हैं, अगर डिपेंड करता है कि अगर आपका वो जल ना जाए इसलिए। तो थोड़ा सा हल्का छींटा पानी का डाल देंगे और उसके बाद अभी मैंने यहाँ पर मिक्स करा है और उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ गरम मसाला एक टीस्पून और काली मिर्चों का पाउडर एक टीस्पून। ये हम मैं सिर्फ़ इसके ऊपर छिड़कूँगी और छिड़कने के बाद मैं इसको दम पे रख दूँगी। चम्मच मैंने अभी नहीं लाया ताकि इसका अरोमा अच्छा रहे। बहुत मीडियम लो फ्लेम पे मैंने इसको 10 मिनट से 15 मिनट तक रखा है। आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है क्योंकि ये सब्ज़ी ऐसी है कि बहुत ज़्यादा दम पे रख दें तो बिल्कुल गल जाती है। आखिर में मिर्चें और गरम मसाला मैंने और डाला था। यहाँ पर शिमला मिर्च कीमा जो है वो बिल्कुल रेडी है और ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे इसका फ़ीडबैक दीजिएगा। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लग रही हो तो do like my recipes and share my recipes. अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत जल्द मिलेंगे नई रेसिपी के साथ इंशाअल्लाह ताला। Till then thank you and अल्लाह हाफिज़।